हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो, आज का जो lecture रहने वाला है वो lecture में आपको सीखने जैसी बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली है। आप अगर इन चीज़ों को ज़िंदगी में फॉलो करेंगे, पढ़ाई के अलावा मैं आपको बता रहा हूँ इस lecture का महत्व, अगर आप इन चीज़ों को ज़िंदगी में फॉलो करेंगे तो आप अपने ज़िंदगी के जो भी दुख और दर्द है उससे आप मुक्त हो जाएंगे। बहुत खूबसूरत चीज़ें लिखी हुई है Doctrines और Features में Buddhism के, जिन्हें आज हम स्टडी करेंगे और अपने लाइफ में अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, जिसके चलते हम एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जी सकें। जैसे कि हम अपने प्रीवियस lecture में लाइफ ऑफ बुद्धा स्टडी कर चुके हैं और ये जो lecture है था ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट lecture था, तो जिन लोगों ने lecture नहीं देखा है वो उसे देख ले ताकि ये lecture समझने में आपको ज़्यादा आसानी जाए। जो lecture था प्रीवियस lecture, उसकी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, सो उसे ज़रूर देखें। Three things can not be long hidden, the sun, the moon and the truth. Beautiful thought by Buddha. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is my Telegram channel. And this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, आज के इस वीडियो में हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं ये देख लेते हैं। आज हम कवर करेंगे FOUR NOBLE TRUTHS, ASHTANGIKA MARGA, MADHYA MARGA या MADHYAMA PRATIPADA, TRIRATNA, THREE JWELS OF BUDDHISM, architecture of Buddhism. थोड़ा सा ये पार्ट देखेंगे, बाकी तो हम इसे डिटेल में आर्ट एंड कल्चर में कवर करते हैं, बट इसे हम थोड़ा एक इसकी जानकारी ले लेंगे बेसिक से ARCHITECTURE की। सो, ये जो टॉपिक है Buddhism, ये Buddhism टॉपिक के बारे में आप जानते हैं कि ये टॉपिक से हर बार क्वेश्चन आने के चांस होते हैं, प्री हो या मेंस हो। सो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Ancient History of India का। सो, आइए शुरुआत करते हैं डॉक्ट्रिन। यानी देखिए हम ये देखने वाले हैं सिद्धांत क्या थे Buddhism के, Buddhism के टीचिंग क्या थे, Buddhism के Features क्या थे, Buddhism के सिद्धांत क्या थे, ये सब हम स्टडी करने वाले। सबसे पहले Buddhism जो है इसका जो डेवलपमेंट किया था ये गौतम बुद्ध ने किया था। गौतम बुद्ध ने एक रिलीजन बनाया था जिसको Buddhism कहा जाता है। हमारा ये Buddhism वाली जब सीरीज का अंत आ जाएगा तो मैं आपको ये रीजंस भी बताऊंगा कि ये रिलीजन्स जो थे, नए नए रिलीजन यहाँ क्यों फॉर्म हो रहे थे, उसके पीछे के रीजंस क्या थे, जब हम जैनिज्म भी पढ़ लेंगे। सो डॉक्ट्रिन में यहाँ सबसे पहले जो हम पढ़ते हैं वो है FOUR NOBLE TRUTHS. गौतम बुद्ध ने Buddhism में चार नोबल ट्रूथ्स बताया है जिसको चत्वारि आर्य सत्यानी कहा जाता है। ओके, सो चार नोबल ट्रूथ्स कौन कौन से देख लेते हैं। तो उन्होंने कहा है सबसे पहले दुख, यानी एक ये सच है कि सबके जिंदगी जो है ये दुख से भरी हुई है, life is full of sorrow जिसे कहा जाता है दुख, जिसके लिए यूज किया जाता है वर्ड सब्बम दुखम, life is full of sorrow.
सेकंड जो सच्चाई है हमारे जिंदगी की, वो गौतम बुद्ध कहते हैं कि दुख समुदाय। दुख समुदाय का मीनिंग होता है कॉजेस ऑफ सॉरो। सो हमें ये पता चलना चाहिए सबसे पहले कि जो भी हमें दुख मिल रहे हैं उस वो उसके कारण क्या है, किस चीज़ के कारण हमें ये दुख मिल रहा है जिंदगी में, जिसे द्वादश निदान या प्रतीत्य समुत्पदा कहा जाता है। सो इसका क्या मीनिंग होता है ये सब हम आगे भी पढ़ेंगे। सो अभी आपको ये बता दूं कि दुख समुदाय कॉजेस ऑफ सॉरो, इसके रीजंस क्या हैं। अगला ये सच है, ये ट्रुथ है, दैट इज दुख निरोध। सो ये जो सॉरो है इसे रोका जा सकता है। सो उसको रोकने का जो तरीका है, ये जिसको निर्वाण हासिल हो जाता है, जिसको एनलाइटनमेंट हासिल हो जाता है, जैसे गौतम बुद्ध को हुआ था, तब आपके जो दुख है जिंदगी के ये एक तरह से रुक जाएंगे। सो सॉरो जो है, जो दुख है आपकी जिंदगी के, वो रुक सकते हैं, सॉरो कैन बी स्टॉप्ड। अगला ये कहा गया है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। सो दुख रोकने के लिए एक मार्ग होता है, एक वे होता है जो आपको दुख रोकने तक लेके जाएगा। उस रो उस मार्ग को कहा जाता है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। सो इट इसका मीनिंग है कि path leading to cessation of sorrow. जो सॉरो को रोकने का एक पाथ है वो क्या है? सो वो है ASHTANGIKA MARG। सो ये मार्ग को ASHTANGIKA MARG कहा जाता है, जिसमें आठ चीजें आती है। सो ये भी हम स्टडी करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम इसके और भी कुछ फैक्ट देख लेते हैं, इसको और ज्यादा थोड़ा सा डिटेल में हम देख लेते हैं। सो प्रतीत्य समुत्पदा जो कहा गया है यहाँ पे, मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं, प्रतीत्य समुत्पदा द्वादश निदान या प्रतीत्य समुत्पदा कहा गया है, ये इसका मीनिंग होता है हेतुवाद। इसको हेतुवाद भी कहा जाता है, that is theory of cause effect. So theory of cause effect या सो कॉज एंड इफेक्ट यानी यही है हेतुवाद। देखिए सबसे पहले जो भी हुआ वो क्यों हुआ और जो भी हो रहा है उसका रिजल्ट क्या हो सकता है, ये चीजें जानना, जिसको प्रतीत्य समुत्पदा कहा जाता है। जैसे कि हम यहाँ देखते हैं कि ये है दुख समुदाय, यही सब कॉजेस ऑफ सॉरो है। सो जो भी चीजें हो रही है और उसका जो भी रिजल्ट है उसी के कारण तो हमें दुख मिल रहा है। सो ये एक चीज है। उसके साथ साथ क्षणभंगवाद, क्षणभंगवाद यानी थियरी ऑफ मोमेंटरीनेस और इम्परमानेंस। सो ये जो भी चीजें चलती है वो कुछ क्षण के लिए होती है। सो इसी कारण हमारे जिंदगी में दुख आ जाता है, कुछ टाइम के लिए वो चीज़ हो जाती है और कुछ टाइम के लिए दुख दे जाती है, जिसको इम्परमानेंस भी कहा जाएगा। यानी ये जो भी हो रहा है ये परमानेंट नहीं है, ये कुछ क्षण के लिए है। सो यही सब चीजें हैं जो कि कॉजेस है सॉरो के, जिसके कारण हमें दुख मिलता है। दूसरा है हमारे सॉरो का सबसे बड़ा रूट कॉज क्या है जिसके कारण हमें दुख मिल रहा है, वो चीज सबसे मेन चीज क्या है, तो वो है डिजायर। सो डिजायर जो है उसी के कारण हमारे जिंदगी में दुख आते हैं। ओके, सो डिजायर यानी किसी भी चीज को हासिल करने की मंशा, जो हमारी इच्छाएं हैं, जितनी आपकी इच्छाएं बढ़ती जाएगी उतने आपके जिंदगी में दुख बढ़ते जाएंगे। यही buddhism हमें सिखाता है, है ना। तो desire is a root cause of sorrow. जो भी दर्द है, जो भी दुख है, वो हमारे नई नई चीजों की मंशा हम रखते हैं, इसीलिए हमारे जिंदगी में दुख आते हैं। यही यहाँ हमें पता चलता है। अगला मैं आपको ये बता दूं कि हमारे जिंदगी का अल्टीमेट एम क्या है। आखिर हम इस जिंदगी में आए हैं तो क्या एम लेके आए हैं, क्या हमारा एक तरह से लक्ष्य है हमारे जिंदगी का? तो हमारे जिंदगी का लक्ष्य है टू अटेन निर्वाण। तो निर्वाण हासिल करना यानी एक मेन चीज ये है कि एनलाइटन होना, हर चीज को समझना, ये सब चीजें क्यों हो रही है। जैसे कि गौतम बुद्ध को आफ्टर 49 डेज ऑफ मेडिटेशन ये हासिल हुआ था, मैं प्रीवियस लेक्चर में आपको बता चुका हूँ। सो निर्वाण हमें हासिल करना होगा, ये सब जो भी प्रोसेस है ये हमें खुद के अंदर की प्रोसेस जानना होगा, यही हमारा एम है इस जिंदगी का। ओके, सो यहाँ लिखा गया eternal state of peace and bliss. So peace यानी आप जानते हो शांति, और ब्लिस यानी आप कह सकते हैं हैप्पीनेस या खुशी या जॉय। सो ये जो चीज़ें हैं ना, ये इटर्नल स्टेट में है। सो इटर्नल स्टेट यानी क्या कि ये परमानेंट है, शांति आपके अंदर परमानेंट है, खुशी आपके अंदर परमानेंट है, बट आपको ये चीज़ें जानना जरूरी है जो आपको ये चीज़ें तक पहुंचाएगा वो निर्वाण हासिल होने के बाद आप जाओगे, और ASHTANGIKA MARG आपको निर्वाण तक पहुंचाएंगे। तो ये सब चीज़ें हम देखेंगे क्या होता है। So liberation from cycle of birth and death. So जो भी बर्थ है, जो भी साइकिल चल रही है कि आज मैं जन्मा, जन्म हुआ है मेरा और मैं कल जाके मरने वाला हूँ, उसके बाद फिर से जन्म होगा, उसके बाद फिर से मरूंगा, ये साइकिल से आपको मुक्ति मिलनी चाहिए सबसे पहले, तभी आपको, अ, निर्वाण हासिल जो होता है उसमें आपको मुक्ति मिल जाती है बर्थ और डेथ से। सो ये मेन चीज़ है जिसके कारण आपके अंदर अलग-अलग चाह आती है, अलग-अलग मंशाएं आती है। सो यही आपके लाइफ का एम है कि आपको निर्वाण हासिल करना है, आपको एक तरह से, अ, अपने दुख को दूर करना है। सो यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे अगला जो है जो आपको यहाँ तक पहुंचाएगा, जहाँ आपके दुख दर्द हो, दूर हो जाएंगे, वो होता है ASHTANGIKA MARG। ASHTANGIKA MARG क्या होता है ये हम जान लेते हैं यहाँ पे। तो ये वो आठ मार्ग है, आठ वो ची-, चीजें हैं, आठ वो रास्ते हैं जिससे आपका, आप निर्वाण तक पहुंच जाएंगे। आपको ये पाथ है जो वहां तक पहुंचाएंगे जहां आपके पूरे दुख दर्द से आप मुक्त हो जाओगे। सबसे पहले है राइट ऑब्जर्वेशन। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो राइट का मीनिंग अगर म-, हिंदी में अगर इसको लिखा जाता है तो सम्यक लिखा जाता है। सो राइट ऑब्जर्वेशन, अलग-अलग वर्ड्स यहाँ पे लिखे जा सकते हैं, बट मीनिंग आपको समझ के ही चीज़ों को, अ, यहाँ पे सॉल्व करना है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो देखिए मैंने दूसरी भी चीज़ें लिखी है, यहाँ पे कुछ और वर्ड्स भी इन सब आठ चीज़ों के लिए यूज होते हैं, तो सब आप अपने हिसाब से वर्ड्स यूज कर सकते हैं। सो आपको मीनिंग समझ जाए तो आपको सब पता चल जाएगा। राइट ऑब्जर्वेशन यानी आपको किसी भी चीज़ का ऑब्जर्वेशन सही होना चाहिए। जब आप सच, सही ऑब्जर्वेशन रखोगे, गलत ऑब्जर्वेशन रखोगे कि आपके दुख दर्द दूर नहीं होने वाले। कोई भी चीज़ को ऑब्जर्व करने का तरीका सही होना चाहिए। दूसरा है राइट डिटर्मिनेशन, है ना। तो राइट डिटर्मिनेशन यानी आप कह सकते हैं कि दृढ़ निश्चय जो है आपका वो सही होना चाहिए, जो निश्चय है, तो ये एक मीनिंग होता है राइट डिटर्मिनेशन का। अगला है राइट स्पीच, जो भी आप बोल रहे हो वो सही होना चाहिए, मेन चीज तो ये है, है ना। तो इसको सम्यक वाणी कहा जा सकता है, जो भी आप बोलोगे वो सही होना चाहिए। उसकी बात अलग ये है कि राइट एक्शन, यानी इसको आप कह सकते हैं कि सम्यक, अ, कर्मांत, जो भी आप कर रहे हो वो चीज़ें ठीक से ही करनी चाहिए, आपने सही चीज़ें करनी चाहिए। कुछ गलत चीज़ें करते रहोगे तो आपके ज़िंदगी में दुख बढ़ते रहेंगे। उसके बाद अगला आता है राइट लाइवलीहुड, यानी राइट लाइवलीहुड को आप ये कह सकते हैं कि आपकी जो आजीविका है, सम्यक आजीविका, यानी आपकी जो भी रहन सहन है ये एकदम सही होना चाहिए।
है ना। तो ये एक और ये चीज़ आपके ज़िंदगी से दुख दर्द को मिटा सकती है। राइट एक्सरसाइज, आपने व्यायाम जो है वो हमेशा करते रहना चाहिए, सम्यक व्यायाम कहा जाता है इसको, तो आपका एक्सरसाइज सही होनी चाहिए। उसके साथ साथ राइट मेमोरी, राइट मेमोरी यानी सम्यक स्मृति होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके मेमोरी में गलत चीज़ें भी भरी है और पूरी मेमोरी फुल हो चुकी है, जिस तरह से आपके मोबाइल की या कंप्यूटर की मेमोरी फुल हो जाती है। सो हमें अच्छी ही चीज़ें आपके अपने मेमोरी में रखनी है, तभी आपके ज़िंदगी से दुख दर्द दूर हो जाएंगे। और राइट मेडिटेशन, राइट मेडिटेशन को आप ये कह सकते हैं कि सम्यक समाधि। सो मेडिटेशन आपने करते रहना चाहिए एक अच्छे तरह से, सो आपके ज़िंदगी के जो दर्द है ये ख़त्म हो सकते हैं। यही वो मार्ग है, यही वो आठ चीज़ें जो आपको निर्वाणा तक पहुंचाएगा। और ये जब आपको निर्वाणा हासिल हो जाएगा तो आप ये सब चीज़ों से मुक्त हो जाओगे, अपने दर्द से, आपको सौरों से मुक्त कराया जाएगा अपने जीवन में। सो इसके लिए कभी-कभी अलग वर्ड्स भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि राइट समा, राइट समाधि, है ना, तो मेडिटेशन को right mindfulness, right view, right resolve, right speech, right conduct, right livelihood, right effort, ये सब चीज़ें भी कहीं-कहीं यूज़ होती है। बट ज़्यादातर जो इस्तेमाल होती है वो होती है ये आठ चीज़ें जो हमारे एनसीईआरटी में या rs sharma जी ने लिखी हुई है। ये बहुत ही एक काम की चीज़ें हैं अगर आप देखोगे तो। और ये चीज़ें हमारे ज़िंदगी में अगर हम फॉलो करें तो हमारे ज़िंदगी के दुख दर्द आराम से दूर हो सकते हैं। उसके बाद buddhism में मध्य मार्ग बताया गया है या मध्यम प्रतिपदा कहा गया है। मध्य मार्ग यानी मिडल पाथ, आपको एक तरह से मिडल पाथ पे चलना है। फॉर एग्जाम्पल ये एक्सट्रीमिस्ट, ये एक्सट्रीम्स है और ये अगर देखा गया तो यानी ये बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें और ये यहाँ पे एसेटिज्म है, यानी ये पूरी तरह संन्यास है। ये आपको कंफर्ट देने वाली चीज़ें और ये पूरी तरह कंफर्ट से मुक्त कर, यानी ये आपको जीरो कंफर्ट देने वाली चीज़ें, एक तरह से सन्यासी वाले जीवन की चीज़, चीज़ें हैं। अगर हम देखें तो सब चीज़ों का त्याग करके जीने के, तो गौतम बुद्ध या buddhism ये कहता है कि आपको मिडल पाथ पे चलना है, इन दोनों के बीच का पाथ पकड़ना है। आपको ज़िंदगी की बहुत ऐशो आराम में भी नहीं रहना है और आपको बहुत ज़्यादा खुद को दुख में भी नहीं या बहुत ज़्यादा खुद को पनिश करके भी नहीं रखना है। आपको मिडल पाथ पे चलना है, सब चीज़ें होनी चाहिए बट एक तरह से एक लेवल तक, एक एक लिमिट तक। सो ये एक मध्य मार्ग बताया गया है buddhism में, जो कि बहुत ही एक अच्छा मार्ग है, जिसके कारण आप देखोगे तो आपको दुख दर्द यहाँ पे नहीं होंगे अगर आप इस मिडल पाथ पे चलने लगोगे तो। सो ये मध्य मार्ग होता है या मध्यम प्रतिपदा होती है जो buddhism में कही गई है। अगला जो आपको देखना है buddhism में वो है TRIRATNA. तीन ज्वेल्स है buddhism के। तो buddhism जो फॉलो करता है उसे तीन चीजों का ख्याल रखना चाहिए। एक है बुद्ध, जो कि एनलाइटेंड लोग हैं उनका, सो एनलाइटेंड लोगों को आपको मानना है। दूसरा है धर्म, धर्म या फिर धम्म कहा जाता है, जिसको डॉक्ट्रिन में इंक्लूड किया गया है कि आपका एक तरह से क्या सही है क्या गलत है, जो चीज़ें आप फॉलो कर रहे हैं। जैसे कि buddhism के जो Doctrines है वो आपको यहाँ फॉलो करने हैं, बुद्ध को फॉलो करना है, बुद्ध के डॉक्ट्रिन को फॉलो करना है। और संघ, जिसको कम्यून कहा जाता है, संघ, सो, कुछ मोनास्टिक ऑर्डर्स होते हैं, यानी कुछ चीज़ें बताई गई कि आपने ऐसा ही करना चाहिए, ये सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस करना है धर्म के लिए। सो, ये जो चीज़ें हैं ये आपको तीन चीज़ें सिखाती है, एक संघ होता है, एक धर्म होता है, एक बुद्ध होता है। तो TRIRATNA याद रखेगा, बुद्ध, धर्म, संघ। सो ये हो गए THREE JWELS OF BUDDHISM। उसके बाद हम आर्किटेक्चर की थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं, बाकी तो हम आगे आर्किटेक्चर आर्ट एंड कल्चर में पढ़ते हैं buddhism का। सो आर्किटेक्चर की अगर हम बात करें buddhism के, तो सबसे पहले स्तूप आता है, उसके बाद चैत्य और विहार, ये तीन चीज़ें यहाँ पे हमें स्टडी करना होता है आर्किटेक्चर में। स्तूप जो होते हैं वो इस तरह से दिखते हैं, यहाँ पे आपको स्तूप का एक एग्जाम्पल दिख रहा है, ये स्तूप होंगे। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये है चैत्य, दैट इज प्रेयर हॉल। ये जो आपको दिख रहा है ये है विहार, जहाँ पे मॉन्क होते हैं ये रहा करते हैं। विहार मॉडर्न टाइप के ऐसे भी होते हैं, सो बाकी कंट्रीज में ऐसे विहार होते हैं। एलोरा का ये विहार है जो आपको देखने मिल रहा है, अजंता एलोरा के, ये तो ये एलोरा में से लिया गया एक पिक्चर है। जो एलोरा है ये महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद के पास। सो, यहाँ पे ये सब आपको देखने मिलता है। मैं आपको ये भी बता दूं कि जो स्तूप होते हैं इसमें रेलिक्स रखे जाते हैं, अवशेष रखे जाते हैं। तो किसके? तो गौतम बुद्ध के अवशेष रखे कुछ स्तूप में, उसके साथ साथ कुछ स्तूप जो होते हैं उसमें बड़े बड़े जो मॉन्क्स रह के गए हैं, जो सन्यासी है buddhism के, उन लोगों के भी यहाँ पे रेलिक्स रखे जाते हैं और वहाँ पे स्तूप बनाया जाता है। चैत्य जो होता है ये प्रेयर हॉल होते हैं, यहाँ पे प्रेयर की जाती है buddhism में। और विहार जो है ये रेसिडेंस होता है, इस पे जो मॉन्क लोग होते हैं ये रुकने की उनकी जगह होती है। तो इस तरह से आर्किटेक्चर बनता है buddhism में। सो ये डॉक्ट्रिन है जिसको अगर आप जिंदगी में फॉलो करें तो आपके जिंदगी के दुख दर्द से आप मुक्त हो सकते हैं और आप एक बहुत ही अच्छी और पीसफुल जिंदगी जी सकते हैं। सो, इस तरह से हमारे Doctrines रहे, Features रहे buddhism के, जिन्हों जिनको हमने स्टडी किया और आज हमने ये ये topics यहाँ कवर किए। हमने आज FOUR NOBLE TRUTHS कंप्लीट किया, हमने ASHTANGIKA MARG देख लिया, MADHYA MARGA या MADHYAMA PRATIPADA देख लिया, TRIRATNA THREE JWELS OF BUDDHISM study कर लिया, ARCHITECTURE OF BUDDHISM भी स्टडी कर लिया। तो इस तरह से आज हमारा लेक्चर रहा। और अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो मेरे लेक्चर्स को लाइक करें ज़रूर, उन्हें शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कर सकूँ। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो फॉलो और लाइक करें मेरे पेजेस को फेसबुक पे shreyas badiye और shreyas badiye इंटरप्रिटेशन ये मेरे पेजेस है। अगर आप मुझसे कनेक्ट रहना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, shreyas badiye द पीस लवर ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। मेल करना चाहे तो आप shreyasbadiye@gmail.com पे मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो, इसी तरह हम मिलते रहेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।